8,26,000 रुपे की spelling क्या होती है और 8,26,000 रुपे को check पर लिखने का सई तरीका क्या होता है यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 8,26,000 रुपे को English में हम 8,26,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम account पे check देना चाते हैं तो check के सबसे उपर corner में हम account पे only लिखेंगे फिर जहां पर पे ABC नेम लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस person या company का नेम लिखेंगे जिसे आप check देना चाते हैं और नीचे आप लिखेंगे और इसकी spelling होती है और उसके नीचे 8,26,000 रुपे मातर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप Hindi या English किसी एक बाशा में ही चेक परें और राइट हैंड साइट में जो box दिया हुआ है उसमें 8,26,000 रुपे को अंकों में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है आठ, दो, छे फिर तीन बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है वह उस नाम से उपर आपको अपने signature करने होते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा पर्यास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपकी लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं अख़ो जह सब्सक्राइब करें किंवादाब कमारी जाया है और को में खते हुआश।